Hello friend, popular TV serial Yeh Rishta Kya Kehlata है कि आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि पंद्रह दिनों के बाद दादी सा ने अभीरा को दिया पोद्दार खानदान की बहू होने का दर्जा तो वहीं दादी सा के फैसले से खिसकी विद्या के पैरों तले ज़मीन। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ अभीरा और दादी सा के बीच डील हो जाएगी तो वहीं अपने दिल पर पत्थर रख के दादीसा की डील को पूरा करने में अभीरा कामयाब भी हो जाएगी, जहां अभीरा माधव और विद्या के बीच की सारी दूरियां मिटा देगी और वो दोनों फाइनली एक दूसरे के प्यार से अपने इजहार कर देंगे और वो दोनों के बीच सालों से दबा हुआ जो प्यार था वो भी बाहर आ जाएगा। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां माधव और विद्या का प्यार देखकर उन दोनों को यूं साथ में देखकर दादी सा खुशी के ठिकाने नहीं रहेंगे तो वहीं दादी सा को अभीरा पर विश्वास हो जाएगा कि उसने जो कहा था वो सच ही था। जहां पंद्रह दिन बीत जाने के बाद माधव और विद्या का रिश्ता सुधर जाएगा और जिसके बाद अभीरा ये फैसला लेगी कि अब वो अरमान और उसकी फैमिली से हमेशा हमेशा के लिए दूर चली जाएगी तो वहीं अभीरा अपना सारा का सारा सामान पैक कर लेगी और दादी सा के पास जाके ये कहते हुए नज़र आने वाली है कि दादी साहब हमारे बीच जो डील हुई थी अब वो पूरी हो चुकी है, इसलिए अब मैं आपका घर छोड़ के जा रही हूँ। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ दादी सा अभीरा का हाथ पकड़ लेंगी और रोक लेंगी डाइवोर्स पेपर्स पर साइन करने से और ये कहते हुए नज़र आने वाली हैं कि अब तुम इस घर से कहीं नहीं जाओगी और ये हमारा हुक्म है। जहां दादी सा के फैसले को सुनकर रूही को लगने वाला है तगड़ा झटका, तो वहीं दादी सा अभीरा के हाथ में टॉफ़ी रख देंगी और कहेंगी कि अभीरा, इन पंद्रह दिनों में तुमने वो कर दिखाया है जिसे हम चाह कर भी कभी नहीं कर पाए। हमारी लाख कोशिशों के बावजूद भी हम माधव और विद्या को एक नहीं कर पाए, लेकिन तुमने पंद्रह दिनों के अंदर वो कर दिखाया जो हम अपने कभी सपने में भी नहीं सोच सकते थे। तो वहीं दोस्तों, दादी सा होंगी अभीरा से इम्प्रेस और जिसे देखकर रूही का होगा बुरा हाल और कहानी में आएगा ज़बरदस्त मोड़। तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।